chehre, ये फिल्म एडेप्टेशन है 1956 की नॉवेल ए डेंजरस गेम के ऊपर बाय फ्रेडरिक डॉरेनमैट। इस नॉवेल से इंस्पायर्ड होके पहले भी मूवीज़ बन चुकी है एंड इसके बाद भी हमें एक बंगाली मूवी भी देखने को मिलेगी जिसका नाम अनुसंधान है। chehre एक थ्रिलर फिल्म है डायरेक्टेड बाय Rumy Jafry. इस मूवी में हमें बहुत ही अच्छी कास्टिंग देखने को मिलती है, जैसे Amitabh Bachchan, Emraan Hashmi, Raghubir Yadav, Dhritiman Chatterjee, Annu Kapoor, Siddhanth Kapoor. बट अगर मूवी का डायरेक्शन अच्छा ना हो तो फिर कास्टिंग चाहे कितनी भी अच्छी हो, फ़र्क नहीं पड़ता है। इस मूवी की कहानी फॉलो करती है Emraan Hashmi के कैरेक्टर को, जो अपने कार के साथ एक जगह पर फंस जाता है एंड वहाँ पर एक घर पे वो जब हेल्प के लिए जाता है तो वहाँ पर उस घर पे जो मेंबर्स है, घर के जो मेंबर्स है, वहाँ पर कोई लॉयर है, कोई जज है एंड वो लोग Emraan Hashmi के कैरेक्टर के साथ एक गेम खेलते हैं। इस मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छा है, डिफरेंट है एंड इस मूवी के कॉन्सेप्ट में वो हर एक चीज़ है जिस चीज़ से एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर मूवी बनाई जा सकती है। अगर इस कॉन्सेप्ट को केयरफुल तरीके से यूज़ की जाए तो बहुत ही अच्छी एक थ्रिलर मूवी बन सकती है, बट ये इस मूवी के साथ नहीं हुआ। थ्रिल करने वाली कॉन्सेप्ट है बट उस कॉन्सेप्ट का सही से इस्तेमाल नहीं किया गया है। डायरेक्शन ओवरऑल मुझे वीक लगा, जो एक बहुत बड़ी वजह है कि एक अच्छा कॉन्सेप्ट होते हुए भी इस मूवी को एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर मूवी नहीं बनाया गया है। तो मूवी का प्रेजेंटेशन ओवरऑल मुझे वीक लगा एंड मूवी का प्रेजेंटेशन अगर ओवरऑल वीक होता है तो फिर अच्छी से अच्छी मूवी वीक बन जाती है। एंड थ्रिलर मूवी के लिए तो बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। मतलब किसी मूवी का अगर कहानी बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है बट उस मूवी का अगर प्रेजेंटेशन अच्छा होता है तो फिर वो मूवी एक ख़ास मूवी बन जाती है। बट इस मूवी के साथ ऐसा नहीं हुआ because overall इस मूवी का जो प्रेजेंटेशन है वो वीक है। मूवी जिस तरह से शुरू होती है सस्पेंसफुल वे में एंड कैरेक्टर्स को जिस तरह से दिखाया गया है वो मुझे पसंद आया है शुरू में। मतलब सस्पेंसफुल माहौल क्रिएट होता है जो मुझे पसंद आया, बट धीरे धीरे ये मूवी आगे बढ़ती जाती है एंड वो कनेक्शन कहीं ना कहीं छूट गया। मतलब अचानक से कुछ होने लगता है, कुछ अलग होने लगता है, जिस वजह से वो जो एक माइंड सेट हो गया था ना वो चीज़ कहीं ना कहीं छूट गया। कुछ चीज़ें थी इस मूवी में जिसकी बहुत ही ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं लगी मुझे, जैसे एक सॉन्ग शुरू हो जाता है एंड इस सॉन्ग की बहुत ही ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं लगी मुझे इस मूवी में। अचानक से वो सॉन्ग शुरू हो जाता है जिस वजह से वो कनेक्शन कहीं ना कहीं टूट जाता है एंड इस मूवी में सॉन्ग की ज़रूरत थी ऐसा मुझे नहीं लगता है। बैकग्राउंड स्कोर मुझे ओवरऑल पसंद आया, इस मूवी का सिनेमाटोग्राफी मुझे ओवरऑल पसंद आया, बट इस मूवी को लेकर मैं ओवरऑल कुछ और एक्सपेक्ट कर रही थी जो मुझे नहीं मिला। थ्रिलर मूवीज से जो हम एक्सपेक्ट करते हैं वो चीज़ें मुझे इस मूवी से नहीं मिली। क्लाइमैक्स को भी बहुत ही बेटर वे में दिखाया जा सकता था, बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेजेंट की जा सकती थी, बट मुझे पसंद नहीं आया, जिस वजह से क्लाइमैक्स ने मुझे उतना ज़्यादा स्ट्राइक नहीं किया जितना ज़्यादा करना चाहिए था। मैं एक सीन आप लोगों को बताना चाहूँगी, मैं स्पॉइलर नहीं दूंगी, बट इस तरह से बताना चाहूँगी that ending के टाइम पे कुछ ऐसा होता है, मतलब पहाड़ों के बीच में कुछ होता है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कुछ होता है एंड उस सीन को देखते वक्त मुझे बहुत ही ज़्यादा सीरियस रहना था, मतलब वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सीन है एंड बहुत ही सीरियस सीन है। बट मैं हंसने लगी क्योंकि मुझे पर्सनली वो सीन देखते वक्त फेक लगा एंड जब ऐसा होता है तब हम वो चीज़ फील नहीं कर पाते हैं जो चीज़ हमें फील कराने की कोशिश की जाती है। तो मैंने वो चीज़ फील नहीं किया एंड वो चीज़ मुझे अजीब लगा। आई I mean mean, आप लोग अगर इस मूवी को देखोगे तो फिर मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ आप लोग समझ पाओगे शायद। जो कास्टिंग है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बट दो फीमेल एक्टर्स को छोड़कर Amitabh Bachchan एंड Emraan Hashmi दोनों ही इस मूवी में बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, दोनों ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। Amitabh Bachchan को जो लुक दिया गया है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, वो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं इस मूवी में, उनका एक्टिंग बहुत ही अच्छा है। साथ ही साथ Emraan Hashmi इस मूवी में बहुत ही अच्छे हैं, उनका जो कैरेक्टर है वो एक मिस्टीरियस कैरेक्टर है, धीरे-धीरे उसके बारे में रिवील होता जाता है एंड मुझे ओवरऑल ये कैरेक्टर इंटरेस्टिंग लगा एंड Emraan Hashmi ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है ओवरऑल। जो सपोर्टिंग कास्ट है Annu Kapoor, Dhritiman Chatterjee, Raghubir Yadav, Siddhanth Kapoor, सभी ने अपने अपने रोल को बहुत ही अच्छे से प्ले किया है। सभी का एक्टिंग मुझे बहुत ही पसंद आया है। खासकर Dhritiman Chatterjee ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है, मुझे वो इस मूवी में बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं। रिया चक्रवर्ती का जो कैरेक्टर है उस कैरेक्टर को मिस्टीरियस वे में प्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, बट ओवरऑल इस कैरेक्टर ने मुझे वो एक्सपीरियंस नहीं दिया, खासकर उनकी परफॉर्मेंस की वजह से। उनका एक्टिंग मुझे ओवरऑल पसंद नहीं आया, जिस वजह से इस कैरेक्टर ने वो एक्सपीरियंस नहीं दिया मुझे जो देना चाहिए था। क्रिस्टल डिसूजा का जो कैरेक्टर है, इस कैरेक्टर को इम्पॉर्टेंट वे में प्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, बट मुझे ओवरऑल उतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लगा। मतलब और भी बेटर वे में इस कैरेक्टर को प्रेजेंट किया जा सकता था एंड उनका परफॉर्मेंस भी मुझे कुछ खास नहीं लगा। कोई थ्रिलर मूवी कैसी होनी चाहिए जो हमें अपने साथ बांध के रखे, बट इस मूवी को देखते वक्त मुझे वैसा फील नहीं हुआ। मुझे एक एंगेजिंग मूवी नहीं लगा ये। मतलब इस मूवी को देखते वक्त बहुत टाइम मेरा कनेक्शन छूट रहा था इस मूवी से, तो इस मूवी ने ओवरऑल मुझे वो थ्रिल वाली एक्सपीरियंस नहीं दी है। इस मूवी में कुछ चीज़ें ऐसी है जो बहुत ही ज़्यादा ओवर द टॉप है, जैसे डायलॉग। मतलब एक जगह पर जाकर मुझे ऐसा लग रहा था दैट कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा हेवी डायलॉग है एंड इतने हेवी डायलॉग्स की इस मूवी में बहुत ही ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं लगी मुझे। एक मोनोलॉग है अमिताभ बच्चन का बहुत ही बड़ा, एंड वो जब मैं देख रही थी तब मुझे ऐसा लग रहा था दैट मैं इस मूवी से बाहर आ गई हूँ एंड मैं कुछ और देख रही हूँ, कुछ और वीडियो देख रही हूँ। मतलब इतना कुछ डालने की ज़रूरत नहीं थी, बहुत ही बड़ा लगता है, मतलब इस चीज़ को छोटा करके भी दिखाया जा सकता था, तो वो बहुत ही ज़्यादा एक खिंचा हुआ एक चीज़ लगता है। रन टाइम ज़्यादा है इस मूवी का एंड इस मूवी को देखते वक्त मैंने फील किया दैट इसका रन टाइम ज़्यादा है। अगर कुछ डायलॉग्स एंड जो बीच में सॉन्ग हैं उसको निकाल दिया जाता तो फिर आई थिंक बेटर होता, या फिर जो डायलॉग्स है उसको थोड़ा सा छोटा करके दिखाया जाता तो फिर बेटर होता। इस मूवी का जो फर्स्ट हाफ है वो मुझे सेकेंड हाफ से थोड़ा सा बेटर लगा। फर्स्ट हाफ में जो सस्पेंस क्रिएट की गई है वो देखने में थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लगती है, बट सेकेंड हाफ में कुछ अननेसेसरी चीज़ों को ऐड किया गया है तो वो कनेक्शन ही छूट जाता है। तो आप लोगों को अगर एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर मूवी देखनी है तो फिर मैं आप लोगों को ये मूवी सजेस्ट नहीं करूँगी, बट इस मूवी को अगर आप लोगों को देखना ही है तो बहुत ही लो एक्सपेक्टेशंस के साथ देखना। तो फाइनली अगर आप लोगों ने इस मूवी को देख ली है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ आप लोग इस मूवी के बारे में क्या सोचते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। Thank you so much for watching. This is Juhi, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। chehre ये।